चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सभी को जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनको हमारी ओर से नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है, देखिए जो भी स्टूडेंट इस चैनल से जुड़े हुए हैं या जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनको हम बता दें कि अभी हम लोग percentage पढ़ रहे हैं। ठीक है, percentage में अपना 12 लेक्चर हो चुका है जो कि प्लेलिस्ट में डाल दिया गया है। जो भी स्टूडेंट उन वीडियोस को नहीं देखे हैं जाके आप लोग वहां से पूरी वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, जो भी यहाँ पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनको हम बता दें कि यहाँ दो फैक्ट आपको मिलेगा। सबसे पहले पूरा यहाँ बेसिक से आपको बताया जाएगा और पूरा कंप्लीट बताया जाएगा। ठीक है, मैं यह हर वीडियो में कहता हूँ कि देखिए और सारे जितने भी प्लेटफॉर्म होते हैं वहाँ आपको पूरा डिटेल में और पूरा कंप्लीट नहीं बताया जाता है। ठीक है, यहाँ पे आपको पूरा कंप्लीट सीखने को मिलेगा। यहाँ इतना बता दिया जाएगा कि आपको दूसरी जगह फिर पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग चलते हैं कि आज का concept क्या है। इसके पहले वाले क्लास में हमने क्या बताया था कि मान लीजिए किसी राशि में वृद्धि पर वृद्धि, इसके पहले वाला concept था कि किसी राशि में पहले एक्स परसेंट की वृद्धि की गई, पुनः उसी राशि में वाई परसेंट की वृद्धि की जाई की गई, तो कुल वृद्धि अपने पास बताना था। ठीक है, आज का concept है कि पहले किसी राशि में वृद्धि किया जाए, ठीक है, पुनः उसी राशि में कमी किया जाए तो अपने पास कुल परिवर्तन क्या होगा। ठीक है, देखिए वृद्धि पर वृद्धि हो रहा था तो वृद्धि होगा, लेकिन अगर एक बार वृद्धि होगा एक बार कमी होगा तो उसमें परिवर्तन पूछा जाएगा। कहा है कि इसमें वृद्धि भी हो सकता है कमी भी हो सकता है। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग चलते हैं concept की तरफ। सबसे पहले हम आपको फॉर्मूला से भी बताएंगे और विदाउट फॉर्मूला कैसे आप लोग बना सकते हैं उसके बारे में भी बताएंगे। देखिए मैं बोल रहा है कि एक बार वृद्धि हो और एक बार कमी हो, इसका मतलब देखिए पहले वृद्धि भी हो सकता है किसी एक ही राशि में, एक ही राशि में पहले वृद्धि की जाए पुनः उसी राशि में कमी की जाए, या पहले कमी की जाए पुनः उसी राशि में वृद्धि की जाए, तो अपने पास परिवर्तन क्या होगा। तो मान लीजिए अपने पास कोई राशि अगर x है, ठीक है, ठीक है, कोई राशि अगर मान लीजिए n है, मान लीजिए कोई नंबर अगर n है, ठीक है, या कोई राशि है, उसमें पहले क्या किया जाए कि x परसेंट की वृद्धि कर दिया जाए। ठीक है, यानी कि कोई निश्चित राशि है, ठीक है, कोई राशि है उसमें कोई आय भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, उसमें पहले x परसेंट की वृद्धि की जाए, पुनः क्या किया जाए कि इसमें अगर y परसेंट की कमी कर दिया जाए, या ऐसे भी बोल सकता है कि पहले x परसेंट की कमी कर दिया जाए पुनः y परसेंट की वृद्धि किया जाएगा, दोनों सेम ही है। ठीक है, तो अपने पास पहले x परसेंट की वृद्धि किया जाए यानी प्लस x परसेंट, ठीक है, उसके बाद y परसेंट की कमी की जाए यानी माइनस वाई, इसको मिटा लेते हैं, ठीक है, यानी पहले x की वृद्धि की जाए यानी प्लस एक्स, y की कमी की जाए यानी माइनस वाई, ठीक है। और उसके बाद x का y परसेंट, आपसे बत, आपसे हम बताए थे कि देखिए यहाँ जो concept लगता है कंपाउंड इंटरेस्ट का, यानी यहाँ पे अगर वृद्धि होगा तो देखिए ब्याज पर ब्याज यहाँ पे लगता है। जैसे कि मान लीजिए कोई राशि मान लीजिए 100 है, उसमें अगर 20 परसेंट की वृद्धि हुई, ठीक है, तो बढ़ के तो हो गया 120, लेकिन उसके बाद जो फिर वृद्धि होगी तो वो 100 पे नहीं बल्कि पूरा 120 पे होगा। अगर पिछले वाला वीडियो नहीं देखे तो जाके आप लोग वहां पे देखिए, वहां कंपाउंड इंटरेस्ट का फैक्ट लगता है कि मान लीजिए कोई राशि, देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट का फैक्ट क्या कहता है कि ब्याज पर ब्याज लगता है। इसका मतलब कोई भी राशि में आप जितना परसेंट की वृद्धि किए तो उसमें पूरा टोटल राशि यानी मूलधन और ब्याज दोनों पे ही लगेगा, ठीक है। तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। मान लीजिए x का आप वृद्धि किए, y का कमी किए और फिर फिर x का y परसेंट की वृद्धि होगी या कमी होगी, तो x का y परसेंट यानी x इंटू वाई कीजिएगा तो माइनस वाई माइनस हो जाएगा बाहर, यानी माइनस हो जाएगा एक्स वाई बटा हंड्रेड, ठीक है। यानी x का y परसेंट भी यहाँ पर लगता है, x का y परसेंट भी लगेगा, ठीक है। यानी x minus y minus X Y बटा हंड्रेड परसेंट, ये तो हो गया अपना फॉर्मूला, ठीक है। ये अपना फॉर्मूला हो गया कि अगर मान लीजिए कोई भी दिए, जैसे कि उनको नहीं समझ में आ रहा है, देखिए मान लीजिए किसी राशि में पहले दस परसेंट की वृद्धि की गई, ठीक है, पुनः उसी राशि में माइनस बीस परसेंट, माइनस बीस नहीं मतलब बीस परसेंट की कमी की जाए, इसलिए हम इसको माइनस ले रहे हैं, दस परसेंट की वृद्धि की जाए उसके बाद बीस परसेंट की कमी की जाए तो कुल परिवर्तन पूछेगा, ठीक है, परिवर्तन। अब आप लोग के मन में सवाल आ रहा आ रहा होगा कि परिवर्तन क्यों पूछेगा। देखिए पहले वृद्धि किया जाए फिर उसी राशि में वृद्धि किया जाए तो, तो वहां तो कमी का कोई सवाल नहीं है होगा, वहां तो हमेशा वृद्धि ही होगा। लेकिन अगर किसी राशि में पहले एक्स परसेंट की वृद्धि किया जाए फिर उसमें कमी किया जाए तो एक बार कमी हो रहा है एक बार वृद्धि हो रहा है, इसका मतलब उसमें परिवर्तन पूछेगा, क्योंकि रिजल्ट उसका कमी भी हो सकता है वृद्धि भी हो सकता है, ठीक है। तो मान लीजिए पहले किसी राशि में 10 परसेंट की वृद्धि किया जाए पुनः उसी राशि में 20 परसेंट की कमी की जाए तो कुल परिवर्तन अपने पास पूछ देगा। तो x की जगह 10 माइनस वाई यानी 20, ठीक है, माइनस एक्स वाई यानी x यानी 10 इंटू बीस बटा अपने पास हो जाएगा हंड्रेड, जीरो से यहाँ जीरो खत्म, दो एक यहाँ दो, यानी 10 और माइनस बीस और यहाँ पे हो जाएगा दो एक यहाँ दो यानी माइनस दो, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, यानी दस और बीस कितना, सॉरी दो और बीस हो गया बाईस। अब दस में से माइनस बाईस गया तो अपने पास आ जाएगा माइनस बारह, यानी बारह परसेंट की कमी हो गई अपने पास, ठीक है। तो ऐसे आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन हम लेते हैं, उससे ज्यादा आप लोग को समझ में आएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा।
चलिए आप लोग को समझाने के लिए हमने एक क्वेश्चन लिया है। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसके बाद समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए ध्यान से, बोल रहा है किसी राशि में पहले 20 परसेंट की वृद्धि की गई, पुनः उसी राशि में 10 परसेंट की कमी कर दी गई, तो उस राशि में कुल परिवर्तन क्या होगा। ठीक है, पहले बोल रहा है कोई राशि है उसमें पहले 20 परसेंट की वृद्धि की गई, ठीक है, पुनः उसी राशि में क्या हुआ कि 10 परसेंट की कमी कर दी गई, तो कुल परिवर्तन अपने पास पूछा है। ठीक है, तो अपने पास सबसे पहले हम फॉर्मूला से चलते हैं। फॉर्मूला क्या था कि एक बार अगर देखिए पहले वृद्धि हो बाद में कमी हो रहा है किसी एक निश्चित राशि में, ठीक है, किसी एक निश्चित राशि में पहले वृद्धि हो रहा है उसके बाद कमी हो रहा है, इसका मतलब हुआ x minus y minus x का y percent बटा हंड्रेड, वो x का y इंटू हंड्रेड हंड्रेड बटा हंड्रेड, ठीक है, यह तो हो गया अपना फॉर्मूला। ठीक है, यानी x minus y minus x y बटा हंड्रेड। अब कितना आप फॉर्मूला याद कीजिएगा, इस पे बना रहे हैं तो x का वैल्यू है अपने पास 20, y का वैल्यू है अपने पास 10, यानी 20 माइनस दस माइनस बीस इंटू दस बटा हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ दस और दो माइनस माइनस दो, ठीक है, यानी माइनस माइनस प्लस, यानी बीस में से माइनस कितना हो जाएगा दस और दो बारह, यानी बीस में से बारह खत्म हो गया, यानी आठ बचा अपने पास, यानी आठ परसेंट की क्या होगी अपने पास होगी वृद्धि। क्यों वृद्धि होगी, तो अपने पास बीस है, बड़ी राशि है, इसमें से बारह बारह घट रहा है, यानी आठ की वृद्धि होगी। ठीक है, अब देखिए, अब ये तो हो गया फॉर्मूले बेस्ड। ठीक है, तो फॉर्मूला आप कितना याद रखिएगा, एग्जाम सेंटर में जाइएगा भूल जाइएगा। तो अब अपने तरीके बताते हैं कि आप इससे कैसे आप एकदम मतलब कम, एकदम कम समय में आप इसे बना सकते हैं। ठीक है, एक नहीं दो नहीं दो दो तीन तीन तरीका हम बता रहे हैं। देखिए कैसे, इसको हम मिटा ले रहे हैं पहले। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले एग्जाम में तो आप फॉर्मूला याद रहे नहीं रहे उससे कोई मतलब, बेसिक जान अगर बेसिक अगर आपको पता होगा तो आप कहीं भी कितनों आप फॉर्मूला भूल जाइए आप आराम से बना सकते हैं। कैसे, देखिए बोल रहा है कि किसी राशि में पहले 20 परसेंट की वृद्धि की गई, तो 20 परसेंट वृद्धि का अर्थ हुआ 100 में 20 बढ़ा। ठीक है, परसेंट का अर्थ होता है 100 में, यानी 100 में वृद्धि हो रहा है तो 100 में बढ़ेगा, कमी हो रहा है तो 100 में घटेगा। इसका मतलब हुआ कि किसी राशि में पहले 20 परसेंट की वृद्धि की गई, यानी कोई राशि अगर 100 है तो 20 बढ़ के 20 परसेंट वृद्धि का अर्थ हुआ यानी बढ़ गया 20, यानी हो गया 120। ठीक है, पुनः उसी राशि में 10 परसेंट की कमी कर दी जाए तो पुनः उस राशि में, यानी यहां भी कमी हो सकती है लेकिन यहां कुल कमी यहां पे होगी। काहे होगी, देखिए हम बोले थे कि 100 पे अगर कोई चीज बढ़ रहा है, 20 अगर बढ़ रहा है तो 120 हुआ। ठीक है, तो उसके बाद जो अब percentage बढ़ेगा तो सीआई का concept क्या कहता है कि 100 पे अगर 20 अगर बढ़ा, मान लीजिए 20 परसेंट का रेट है, ठीक है, तो 20 बढ़ा तो 100 पे 20 बढ़ा यानी 120 हुआ।
उसके बाद जो भी कमी वृद्धि होगी वो 120 पे होगी। काहे होगी कि इसमें अपना मूलधन भी है और अपना ब्याज भी है। काहे सौ रुपया आप मूलधन किसी को दे रहे हैं, बीस रुपया अगर वहां पे ब्याज अगर हुआ तो अपने पास कुल अमाउंट हो गया, ठीक है, यानी मिश्रधन अपने पास हो गया 120। तो इसके बाद ब्याज पर ब्याज लगने का अर्थ हुआ अब जो भी परसेंट लगेगा 10 परसेंट की कमी होगी या वृद्धि होगी 120 पे होगी, ठीक है। ये बात आप लोग जो नहीं समझ रहे हैं, ठीक है, इसके पहले वाला वीडियो जाके आप लोग देखिए, ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिए अब बोल रहा है कि बी कोई राशि में, किसी राशि में पहले 20 परसेंट की वृद्धि यानी 100 से हो गया वो 120, ठीक है। पुनः उसी राशि में 10 परसेंट की कमी कर दी जाए तो 10 परसेंट की कमी अगर 120 में 10 परसेंट की कमी कीजिएगा, 120 का अगर 10 परसेंट आप निकालिएगा यानी एक बटा दस, ठीक है, इससे ये कैंसिल आउट, यानी 12 की कमी और होगी इसमें, ठीक है, इसमें कमी हो रहा है तो 120 में 12 घटाइएगा अपने पास हो जाएगा 108। अब बोल रहा है क्या हुआ, यानी 100 से कोई राशि बढ़ गया 108 हो गया, यानी 8 परसेंट की वृद्धि हो गई, यानी 100 था पहले, ठीक है, 100 था 108 हो गया, यानी 8 परसेंट की वृद्धि हो गई। नहीं समझ में आया, यानी कोई राशि 100 था, सॉरी बढ़ के हो गया 108, कितना से, 100 से, तो percentage निकालना है 100 से कीजिएगा, इससे ये कैंसिल आउट, यानी 108, 108 का मतलब 8 परसेंट की वृद्धि, ठीक है। तो ऐसे आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। एक और हम तरीका बता रहे हैं, ठीक है, एकदम सेफ है, ठीक है, उससे आप लोग देखिए कैसे बना सकते हैं। चलिए एक और हम तरीका बता रहे हैं कैसे आप लोग बना सकते हैं। फ्रैक्शन से आप लोग इजीली बना सकते हैं। कैसे, 20 परसेंट बोल रहा है, 20 परसेंट वृद्धि, 20 परसेंट का फ्रैक्शन कितना हुआ, आप बोलिएगा एक बटा पाँच, यानी कोई राशि पहले पाँच था बढ़ के हो गया छः, नहीं समझे, बीस परसेंट का फ्रैक्शन कितना हुआ, आप बोलिएगा एक बटा पाँच, परसेंट हटेगा नीचे हंड्रेड आएगा, एक बटा पाँच होगा, यानी कोई पहला राशि पाँच था बढ़ के एक बढ़ गया यानी हो गया छः, ठीक है, यानी कोई पहला पाँच था एक उसमें बढ़ गया यानी छः। दस परसेंट कमी का अर्थ क्या हुआ, यानी दस परसेंट का फ्रैक्शन निकालिएगा एक बटा दस होगा, यानी कोई राशि पहले दस था एक घट गया यानी हो गया नौ, यानी कोई राशि पहले दस था घट गया एक यानी हो गया नौ। तो अपने पास क्या बोल रहा है, क्या परिवर्तन हुआ, तो पचास से हो गया छः नवा चौवन, यहाँ हो गया पचास से हो गया छः नवा चौवन, यानी कितना चार की वृद्धि हुई, कितना से पचास पे, तो हंड्रेड पे कितना, यानी परसेंट निकालना है, पचास से कीजिएगा दो बार में चार दूना आठ, यानी आठ परसेंट, यानी पचास से चौवन हो गया, यानी चार की बढ़ोतरी हुई, लेकिन इसको परसेंट में कन्वर्ट कीजिएगा तो चार की बढ़ोतरी हुई किस पे, पचास पे, तो हंड्रेड पे कितना, ठीक है, तो पचास दूना हंड्रेड, चार दूना आठ। ऐसे इसको और शॉर्ट में अगर करना चाहें तो देखिए बीस परसेंट वृद्धि की ओर बीस परसेंट जहां आपको दिखा कि बीस परसेंट, तुरंत आपके दिमाग में क्लिक करेगा कि उसका फ्रैक्शन होता है एक बटा पाँच, यानी कोई राशि पहले पाँच था हो गया छः। उसके बाद दस परसेंट कमी, दस परसेंट कमी आते ही आपके दिमाग में तुरंत आएगा एक बटा दस, यानी पहले दस था, कमी का अर्थ घटाइएगा, वृद्धि का अर्थ एक जोड़िएगा, ठीक है।
यानी जितना ऊपर होगा। देखिए अंश बटा हर, अंश और हर जो होता है, हर हमेशा मूल राशि होता है, जोड़ा जाए घटाया जाए, अंश को जोड़ा जाए, जोड़ने के बाद करेगा अंश में जोड़िएगा, घटाने के बाद करेगा उसमें घटाइएगा हर में, ठीक है। तो पाँच बटा छः हो गया, दस परसेंट कमी, दस परसेंट जहां भी आए आपके दिमाग में तुरंत आएगा कि दस परसेंट का फ्रैक्शन होता है एक बटा दस, यानी कोई राशि पहले दस था घट के हो गया एक, घट गया यानी हो गया नौ, तो पचास से यहाँ पचास से हो गया कितना चौवन, यानी इसमें हमेशा वृद्धि होगी, काहे पहले पचास है बाद में हो रहा है चौवन, तो वृद्धि होगी। इसका मतलब पचास में दो से गुना कीजिएगा यहाँ सौ, तो यहाँ भी दो से गुना करेगा, यानी चौवन दूना चार दूना आठ, पाँच दूना दस, यानी सौ से हो गया एक सौ आठ, यानी आठ परसेंट की क्या हो वृद्धि होगी। तो ऐसे आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो जो percentage से फ्रैक्शन निकालना भी नहीं जानते हैं, अपना फर्स्ट लेक्चर आप लोग देख सकते हैं, उसमें पूरा डिटेल में बताया गया है, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक है। इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखे होंगे। तो अगर इस वीडियो से आप लोग कुछ ना कुछ सीखे होंगे तो सबसे पहले क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ये आप लोग से रिक्वेस्ट है, ठीक है। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नए concept के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।